आई हुए सभी भाइबेनों को प्रभियेश मसी के नाम से ब्रेम का बंदना एक और बार फिर आपकी बीच में वचन के साथ आपकी उपसिती में रहकर जो वागे प्रभू ने मौका दिया है उसके लिए में दरेवाद देता हूँ हमारा प्रभू कितना अद्पूद रिती से अरेक विश्वासियों को अपना साभरती हातों से चला रहा है जब ये बात देखते समय में हम सबको कितना अधिक दनेवाद देना चाहिए अधिक देखा जाए तो संसार्क में लोग कितने लोग अभी भी तकलीव में हैं है दुख में हैं और अनग अलाक रोकों से आ थ्वेह तकलीव कर लोग रेते समय में इनसर परिस्टियों जो सझाफी तर्शा में चलते समय में इस सबकेम स्बके पीछ में सबको अभाल कर वह दैखभाशन कर्त ऑवे देख़न देकर ने साय क्ना किषिए 1 taxation हम मैं बास समझते हैं कि यह जब हम एक विक्ति का जब हम पीछा होते हैं या मानते हैं तो उस विक्ति के अंदर कुछ खास गुण विशेश होना चाहिए लोग परमाई नाम नोक बड़ा वक्ति है सामबन रानो अध बोले आवक्ति नाला सफावू उलविक्ति आनो अलेंगे ले आवक्ति के पार बिरिमाय जीवदेति लेदिकल मुणवी सेशन नंदो इननाम आदियु तरके अदाए तो सच्छार के लोग क्या करते हैं सबसे पह यहां पर बोले दने नमका अधिक फोलिकेशन अधि बोले दने नमटे पर्किंग फिसल्टी अधके अब नोगना नमलके काडवान वीडियों जब एक आदमी नौकरी के लिए जाते हैं समय में सबसे पहला कंप्णी वाला उस विक्ति से क्या पुछता है मारा भाइस तुम कमपडी को जो ज़रुपिकेशन चाहिए जो जरुर्ँ नौकरी के लिए वो उस व्यटि में है करी कंपड़ी पहला देखता है तो वचन के अनुसार चलो हम देखते हैं कि जिस व्यूद के पीचे हम लोग पीचह हो रहे हैं कि वो योग है कि हम उसके पीचे होएं और पिर उनको बुलाने के वज़े से परेणाम ये हुआ कि उओलो प्रभु के चेले बन गए क्या था और हम जानते हैं कि उओलो को को समाज में कोई भी नहीं थे प्रती दिन का कमाई करके उसी कमाई में उलोग अपना घर संबाद देते परदू फिर भी प्रभू ने जब उनको बुलाया बुला कर क्या कहते हैं अभी तो तुम बुलों मच्छी पकड़ने वाले लोग हो लेकिन मेरे बुलावट के अनुसा तुम अगर चलोगे तो मैं तुमको मनिश्व पकड़ने वाले को बनाऊगा उनका गुण क्या था योगयता क्या था उनलों को सिर्फ जाली फेटने को मानूल था उनको बस मच्छी पकड़ने का अनुभा होता और फिर प्रभु का सही बुलावट मिल जाने के बाद हम देखते की ये लोग ऐसे लोग बने की प्रभु के नाम में वीर कार्या, अकुत कार्या, चबककार कार्या करकर के प्रभु का महिमा दे सके, इस प्रकार का जिंदेगी उलोंग जिने लगे परवेश्वर का महिमा होगा परवेश्वर को देखते हैं कि हमारे समाज में आज पास के पड़ोस में सभी लोगों के पास उनके देश के राजा है परन्तु हमारे देश में राजा नहीं परवेश्वर का महिमा होगा अब ये बात जानते हैं कि इसराइल लोग जिस रास्ते से आये थे एक दासत्व का अवस्ता था उस अवस्ते से प्रभू ने उनको छुडा कर उनको बाहर लाका स्वतत्र किया था फरोन का गुलामी का अधिकार से उन लोगों जो बंदिते उनसे छुटकारा देकर तो बाहर निकलने के बाद भी तभी भी इसराइल का हवस्ता हमेशा आदत क्या था बाहर का परिस्तिती देखते थे उनलो और हम यह बात देखते है कि प्रभू ने जिस अद्बुत रिती से उनको छुडा कर सुरक्षित लेकर आया वो लो वो सब बातों को बुल गए प्रभू का नियम के अनुसार जीने वाला कानुट को बात को मानों को मान कर जीने वाला प्रभू का हुर्दय को खुश करने वाला विक्ती था अनुएल का बच्पन का और पुरणा समय का बातों को मैं नहीं लेकर जारे कूँके आप लोग को अच्छी तरह से मालू में किस रिती से वो इली के घर पे था वहाँ पर बरभरेश हुआ बढ़ा हुआ और प्रभू के लिए सेवा हुआ कर के आप लोग जानते है इसराइली लोगों ने भी बाकी देशों को देखकर उनके अंदर भी एक इच्छा हुआ कि जैसा बाकी देशों में राजा है वैसा हमको भी एक राजा चाहिए इसके लिए उलुग खोज रहे एक राजा को यह बात का जब मांग जब लोगों ने किया तो हम देखते है कि समयल का मन में वो बहुत दुकी हुआ तो यह सब परिसिती में जब लोगों का आवस्ता को देखकर यह लोग ऐसा हो गए बोलकर दुकी होकर वो गया प्रभु के बास देखको आपका यह लोग आपके विशे इस विशे में मांग कर रहा है करके बोलकर जब उसने अपने आपको समर्पन किया तो प्रभु का जवाब यह था कि जो लोग मांग रहे उनको देदो और वहाँ पर जो पहला राजा जो रहेगा वो कहिस तरह करिती होना चाहिए करके प्रभु उसको बताता है वहाँ पर हम एक बात देखते हैं कि वह विशे इसको जब आप देखते समय में उसका आठ से नौ से अधिया इसे हमलों 10-11 अधिया थे तेरा तक पढ़ते हैं समय में ओ विक्ति कि प्रकार का है करके उसका एक अधियागों में उसका गुण दिया है यहाँ पर एक इस रिती से यहाँ पर हो गया है करके जब जो विक्ति जो राजा चुन्ने वाला था उसका आवस्ता कईसा हो गया था कि उसका पिता का जो गदा था वो खो बेटा था तो उस गदे को खोचने के लिए डूंते समय में वेक्ति का गुलाग दास उसका कहता है कि देखो उस नगर में भविष्वक्ता रहता है उस भविष्वक्ता को पूछे के तो वह हमको सही रास्ता बताएगा और गड़क पोचके देगा ऐसा वरो भावना में और लोग बवुश्रक्त को मिलने जा रहे हैं परन्तु यह विक्ति इस रिती से शमयल के पास आते हैं समय में उसमय में परमेंश्यर समयल को एक दर्शन दे रहे हैं यह विक्ति अभी कौन होने वाला है और उसका बुद्विश्चता क्या है तो शॉल आके वहाँ पर पूछता है कि यहां का दर्शन देखने वाला है बविश्वक्ता कौन है वहाँ पर डिरेक्ली सम्मेल वहाँ पर कहता है कि वह वेक्ती मैं हूँ तेरा जरूरत क्या है मेरा पिता का गदा खो गया है शॉल वहाँ पर क्या कहता है कि तु गवरामत तेरा पिता का गदा मिल चुका है शॉल वहाँ पर एक बली करने के लिए जा रहा था शॉल वहाँ पर शॉल राजा को अभिशिक करता है शॉल वहाँ पर शॉल वहाँ पर शॉल राजा का गदा मिल चुका है और अब देखते हैं कि यह जो यह राजा बनने के बाद कीमल दो ही साल था जो पूर्न रीती से राजा बनकर उसने सेवा किया और फिर आगे चलका उसके बाद वह अपना राजय पत्वी को खो बैटा है और उसका सबसे बड़ा कारण क्या था कि उसको और आजय पत्वी कोना पड़ा सबसे बड़ा हार कारण इस बात पर था कि जब शाओल राजा जब उसको इंतजार करना था को आकर बली करने के विशह में वह वह इंतजार ना करते हुए वह खुद जल्दी से जाकर बली किया और उसके बात की मजेब बात का परिणाम को सबसे बड़ा परिणाम को हम देखते हैंगी उसका राज्यक हो बैटा और तेरा अधियास से जब हम पढ़ते सब्य में वापर 14 वाके में उस रिती से वापर प्रभू को बोध्य होकर दूसरा एक विक्ति को चुनने का विशह में आवस्ता में आता है तो वाप पुराण नियम का अवस्ता इसा था कि परमेश्वर हमेशा बहोष्वक्ताओं को चुनता था ताकि यह बहोष्वक्ता लोग क्या करें राजा और राजी को नियंत्रन करें तो यह अभी तक में इस राजा के विशे में, शाहूल के विशे में, इसलिए यह सब बाते हैं, यह उधारन अभी तक मैंने यह सब लिया, उस विशे में, जो जो गुड जिस विशे में, चीड गड़ अभी अधिया, जिस विस्वेक्ति को हम लोग माने कर चलते हैं, विश्वास करके हम उसके पीछे होते हैं, उसका क्या गुड मिशेष्टा है? क्या सचमुच इस विक्ती का पीछा होने के लिए वो विक्ती योगे और काबिल है क्या और हम जाते हैं कि जिर एक ही विक्ती योगे और काबिल है जिसके हम लोग उसके पीछा होना है दुनिया के संसार के किसी विक्ती को देखकर उसका अनुकरण करने गया या उसका पीछे अंधिया तो दोका होगा परबेश्वर तुम आत्रे करो निर्बर करो तुम प्रभूक उपर और राज्कमारों के उपर बरुसा करें से अच्छा यहा परबेश्वर तुम बरुसा करो मर्कोस का उसका आटवा दिया है चौतीस से अर्टीस तक हम पढ़ेंगे उसने भीड को अपने चेलो समें पास पुला कर उसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वो अपने आप से इंकार करें और अपना कूस उठाए मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा यह बागों को पढ़ते हैं यह एक ऐसा बात है जो चारो समाचारों में हम देख सकते हैं तो यह तीन सूसमाचारों में यह एक्जैक्ली जैसा हमने पढ़ा है वैसे ही हम देखते हैं सिब यहना का सूसमाचार में इस बात में थोड़ा बातों को एक्स्टा किये डाला है यहना बारा का पचीज भी पढ़ेंगे जो अपने प्रान को प्रिये जानता है वो उसे को देता है और जो इस जगत में अपने प्रान को प्रिये जानता है वो आनल जीवन के लिए उसकी रक्षा करेगा यह बात को पहला तीन सूसमाचारों में जैसा आपने मर्कोष में पड़ा उसी रीती से लिखा है जिए जिसके पीछे हो रहे है वो हमारा प्रभी येश्यमसी है वो जब चेलों को बुलाता है उनलों का काभिलता क्या है करके मैंने बताया पहला परंतु उन्होंने किया हुआ कारियों को अगर हम देखेंगे तो उनको जब बुलाया गया था उनलों किस अवस्ते में थे और फिर उनलों को ने प्रभु का उस महत्व को देखा तो उनलों को चोड़ कर प्रभु के बीचे हो लिया तो वहाँ पर इस चुनावट को हम देखते है हम लोग तो इतना समय तक मच्छी पकड़ने वाले लोग थे परतु अभी हमे क्या बुलावट देकर बुलाया है कि आज चे तुम लोग मनिश्य पकड़ने वाले लोग होगे उस बुलावट को देखकर हम आए है जिस वेक्ती को वो पीछे हो रहे है उनको एक बात समझ पर है जिस वेक्ती ने आमको बुलाया है धिकिक्षी को पीछे उसका पीछे होने के लिए वह हमारा गुरु है करके बाहनने के लिए ओह विक्ती इतना युग है ज़ब और खर खोग मंद समय है प्रभु के उपसिती में आया था रख्मक चार हजार लोग उसमें में थे जो प्रभु के पिछे आया पर हम क्या देखते हैं कि उन समी लोगों को प्रभु उनको बोजन देखकर उनको तरब्त किया परन्तु इस तरह इस अवस्ते में होते समय में इतना बड़ा कारी करने के बावजूत भी इसके बीच में कुछ ऐसे भी लोग थे जो पुड़कुड़ा रहे थे तो आप फरीसी और सदुकी लोग थे तो उसके बाद से लेकर चौदा आट अधियाई कर चौदा वाके से लेकर 21 वाके तक पड़ते समय में वहाँ पर एक बाद जो प्रभु चेलों के साथ संब्भवना वाँ पर कर रहा है उसका में विश्यय इस बाद पर है कि क्या हमने प्रभु को रोटी लाकर दिया नि इसके लिए प्रभु ऐसा बोल रहा है बोलका शुरू कर रहा हो और प्रभु परीसी लोगों का जो खमीरी पन का अवस्ता को वाँ पर बताया है तो खमीरी पन के बात करते समय में चेले को क्या लगा हमने रोटी लाकर दिया नहीं इसके लिए प्रभु इससा बोल रहे हैं क्या और इसके बाद 22 वाखे से वापर हम देखते हैं कि अंदा विक्ती को चंगा किया और इस सरा एक-एक दृष्टातों का अवस्ता वाँ पर देखकर एक-एक बातों का पूर्टिकरण देखकर प्रभु का सामर्द और कारियों को देखने के बाद 31 वाखे से वापर प्रभु का मृत्यू के बारे में बताया जा रहा है अपना मृत्यू किस रिती से होगा करें ये बात प्रभु पहले से ही पता रहा है ये बात को जब प्रभु जब बोलते हैं समय में अपना मृत्यू के बारे में बोलते हैं समय में ये बात पत्रोस को पसंद नहीं आया और प्रभु को अलग लेकर जाके प्रभु को दाट रहा है और वह आठ का 33 में पढ़ते समय में वापत इसका परिणाम ये हुआ कि प्रभु ने का ये शेता कुछ से दूर हो जा और फिर उसके बात से आप लोग चोटीस को वाके से लेका 38 वाके तक पढ़ते समय में एक व्यक्ति को पीचा होने के वजे से उसको क्या-क्या गुड होना चीए क्या विशेश्चता है करके हम देखाए और वहां पर हमारे विशे में जब उस वाके को लागु करते हैं समय में किस स्रीति से हमें उस वाके का उसका उस वचन का जो अजुशासर का और जो डिसिप्लिंग का अवस्ता है एक चेला किस रीति से रहना चीए करके वो हमारे विश्य में हो कह रहा है मसी जीवन के विश्य में कि जबस्ता के आदार पर मसी लोग जीना चाहिए वहाँ पर कहा है तो क्या सच मुझ वो उसके पीछे होने के लिए वो योग है क्या पहला बात हम देखते है उसे अपने आपको अनकारना होगा लुका नव बे अजी इड़ी पतिनान बाकिना कर तेज़ ओचोविश उसने सब से कहा यदि कोई मेरे पीछे हाना चाहे तो अपने आप से इंकार करे और प्रती दिन अपना पूर सुटाए हुए मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपना प्रांट बचाना चाहे वो उसे खोएगा और तो जो कोई मेरे लिए अपना प्रांट खोएगा वो उसे बचाएगा तो अपने आपको नकारना है करके कहा आपर अपने जो बात करना है कहा पर जाना है क्या खाना है और हम अपना अमार सभी जीवन का अवस्ताव को प्रभू पर आश्रे करेंगे तो तो वहाँ पर निर्णे लेने के विशे में आते समय में वो अमारा निर्णे नहीं बलके ये सम परिसितियों में प्रभू ने क्या इच्छा रखा और प्रभू का बात क्या आये करके जानना जरूरी है प्रभु के हाथ में है उधारण में अगर हम देखा तो ये व्यक्ति अगर वो सैनिक होना चाता है तो उसका चुनावट के लिए जो इंटर्वी होता है उने के बाद और फीर उसका चरीरिक रिती से वो सच मुच फिट है के नी देखने के बाद तो नियोक तो कर जब वो एक सोल्जर बन का राता है सेरिक बन का राता है तो वो और मी फोर्स पर अंदर घुस्ते ही क्या होगा वहां का जो सबसे बड़ा अधिकारी क्या हुकम करेगा उसको वही बात मानना पड़ेगा तो अगर ऐसा उसको कुछ पसंद नहीं आया उस सेनिक को और वो अपना बाते कुछ बता रहा है बोला तो वहां का अधिकारी क्या बोलेगा तो एक सेनिक बनने के लिए काबिल नहीं लुका का बुस्ताग उसका चवदा आदिया है उसका 26 और 27 अधि कोई मेरे पास आए और अपने पीचे ना आए तो भी मेरा चेना नहीं हो सकता मलत जो जिसके पीचे हम लोग जा रहे है उसका सेवा करने के लिए उस वेक्ति का मांग के आए जो हमने अपने विशे में जो बात को प्रिया जाना है वो सबको छोड़कर प्रभू को पहला सान देकर क्रूश उटा कर उनके बीचे जाना है हमारा मादापिता, हमारा बाई बेन, बदू मित्र, हमारा बच्चे और अपर सबीच जायदा, सब कुछ, सबको त्याकर, सबको छोड़कर, प्रभू को पहला सांदेकर, वो हमारा प्रभू है मानकर चलना है शायद इसमें से कुछ बात हैं ऐसा रहेगा जो हमें चोड़ने के तकलीव होगा तो ऐसा कैसा होगा कि इतने साल में मेरे परिवार के साथ जिया, उनका प्रेम मुझे मिला, उनका अनुबव मिला, उनके साथ मेरा, अभी इन सब को छोड़कर, मैं दुसरा विक्ती का पीछे हो रहा हूँ वनघा मेरे जंघार विक्ती, मिला, उनका प्रेम मेरेु अनुख नँखा हूँ परीदू यह जोबने के अनुखा प्रेम Allah को छोड़कर, मैं तका प्रबू के साथ मृटव को छोड़कर, वह सुद्धी परिछे हो रहा हूँ अबने चोड़ कर जो निकला उसके हिसाब से वो कतिपल देने उसका बरपाई देने के लिए भी वो सामर दिये इस रिती से हमें पुराणा मियम में एक विक्ति को आप देखते है हम लोग प्रचार करते समय में हमेशा ये विक्ति का नाम लिया जाता है और हम जानते है कि विश्वास का जो पिता है उसको जब प्रभू ने बुलाया मैं तुझे उस नगर पे लेकर जाओंगा जो मैं तुझे दिखाने वाला हो तो वो नगर के बारे में बोलते समय में अबराम के पास कोई जानकरी नहीं में पूदकी आपने पीचे होना है तो तुझे आपने आपको भी इंकारना पडएगा दूसरी बात है तो पहला बात था कि उसको सब कुल चोड़ना है दूसरा बात क्या प्रभु केता है फीछे होते समय में अपना कुरूश उटा कर आना है हम जानते हैं कि क्रूश क्या दर्शाता है हम जानते हैं कि हमारा प्रभु पूमी पर आया उनके खिलाब जो रुखे हुए लोग थे उन्होंने प्रभु को ग्रोश में चड़ाया और ये उत्रा ही नहीं प्रभु कस्टत के द्वारा निंदा के द्वारा ये सब दुख वेदरा से प्रभु गुजरा स्रिष्टी कर्थाव कर्थावच्वने स्रिष्टी अबढु दुख शिच्च्चित आई नमलके काणवान करिए उन्होंदे को पूरा स्रिष्टी ने प्रभु को ग्राया करके हम देख्ते हैं पर दिखते हैं कि जो महान सिष्णी करता है जो सारा आराधना के लिए और प्रभुत्वा सिखार्नी के लिए जो योग है मनिश्य ने क्या किया उस महान प्रभु सिष्णी करता को चोड़ कर सिष्णी किया हुआ पेड़, पशु, जानवर, उड़ने वाले और रेगने वाले उनको उनके नाम पे मूर्थी बनाकर उनको अलोग ने सेवा करने लगे परन्तु हम ये बात को पैचानते और समझते हैं क्या समझते हैं कि हम अपने आपको ठुकना कर क्रूश उटाकर किसी पीछे का आगरा रनुकरन करना है तो किसी के पीछे जाना है तो वो सी प्रभू ही है वो योग ये विक्ती जिसके पीछे हमें जाना है हम जानते हैं कि हमारा काबिलता क्या है हमारे पास ऐसा कुछ भी गुण विशेष्टा है कि अच्छी बात है क्या बोलने के लिए कोई भी समय में प्रभु के उपसिती में खड़ा रहे कर कुछ अच्छा बात बोलने के लिए कुछ भी गुण हमारे पास नहीं है परतो इसराइल के विशे में वहाँ पर पढ़ते हैं कि इसराइल तो कम से कम प्रभू के लोग है और फिर आगे हम पढ़ते हैं कि हम देखते इसराइल और अन्य जाती के विशे में कोई भी रिष्टा नहीं है तो इसके लिए प्रभु अपने लोगों की बीच पर आया को परिणाव क्या हुआ वा जो प्रभु के लोगे जो उस प्रभु को शिक्रा ना चीएथा उन्ही नहीं लोगों को ढुक्राया और उस्तूशवर और जो अन्य जाती थे जो परमेशर से दूर थे इस रहे से दूर था परमेशर कौने जानता निता उनको सहब आगे मिला उन लोगों ने प्रभू को चुना प्रभू को अपनाया अमें तो वो अपने लोगों की बीच में आया राजाओं का राजा बनकर अपने लोगों के बीच में आया पर तो अपने लोगों ने उसको पैचाना नहीं और जो अधिकार और हुकूमत में जो आया था उस इजत और गोरव उसको ना देते हुए उसको प्रूश्वर चड़ाया पर हम जो पापी हैं, हम जो दोशी हैं, हम जो शत्रू हैं, जो परवेशर के खिलाब हैं, हम जैसे शापित लोगों ने ये बात को पैचाना और माना कि ये ही राजा का राजा है और ये सारा आरतना का स्विकारने के लिए योग है, इसलिए इसके पीछे चलो प्रभू को उस विष्यले के दन्यवाद देना चाहता हूँ कि प्रभू ने हमको एक सोबा के दिया, एक मौका दिया कि हम जो कुछ भी थेईनी, हमारे कुछ भी मूल्यता नहीं था, ऐसे हम जैसे लोगों को प्रभू ने मौका दिया कि तुम लोग आओ, अपना कुरूश उटा कर आओ, तुम मेरे चले बनने का तुमको मौका है बोलकर, प्रभू आमको आउसाद दे रहा है कि अपना करना के लिए, रहे हम प्रभू के हम पीचे हो रहे हैं, वह इतना बलवान है, कि हम उसके पीचे, जा सकते हैं, ताकि हम उस महान प्रभू हमें संभालता है और प्रभू ने इसके पीछे होना है उतना ही नहीं बलकि हमें उसके पीछे उकर उसके सदुनों को और इसके लिए जो जिस प्रभू ने अपको बुलाया है वो प्रभू ने जो हमारे विशे में हमें बुलाते समय में वो एक बात कहता है कि अपना कुरूश उटा कर आओ तो इसलिए आओ सच मुच अन्तो सक्त विश्वास योगता के तार हम लोग कुरूश उटाते हुए उस प्रभू के पिछे हुए तो इसके लिए आओ हम देखे एक बात को देखे कि इस प्रभू के पिछे आगर हम लोग जाएंगे तो हमारा जो जीवन है वो खो बेटेगा या हमारा जीवन में कुछ बात हमको मिलेगा या प्रभु को बीचे निए अपने आपको अगर हमने दिया प्रभु को बीचे निए अपने आपको बचा के लिए अगर कोजिश किया तो हम भोबेटे के वह राज के विशेक बातों को बेटे के लेकिन अमारा प्रभु कितना बड़ा दयाल हुए कि वह जब हमें बुलाते समय में वह इतना विश्वास होगी है कि उसने देख रहा है कि हमने कुछ बातों को छोड़कर आया है इसलि अगर उसने दुनिया में बहुत से कमाई मिल रहा है यह बात उसको कमाई के पीछे जाकर अगर हो जा रहा है बलके मुझे कमाई को खोना पड़ेगा प्रभू प्रभू को पाने के लिए आइसा आगर हो अपने अपको समर्पंट कर रहा है तो तो मुझे दुखी होका चिंचलित होने की ज़रूरत नहीं है बलके मुझे प्रभू पर वरोसा करना है इस विशे में अबरहाम को जब हम देखे तो तो उसने सब बाते छोड़ कर वो आया था और उसने सिर्व एक ही मान प्रभू से किया मैं ऐसा अंजान देश में जा रहा हूँ पर तो वले ही एक अंजान देश में जा रहा था उसका अबरहाम का अनुबह हम क्या देखते हैं अंजान देश में जाते हैं समय में परवेश्वर उसके साथ था और प्रभू उसका हर रास्ते में उसको साथ दिर्देशक देकर वो चल रहा था क्योंकि हमारा प्रभू इतना महान है कि जिस लक्षे के लिए उसने हमें बुलाते समय में वो प्रभू ये बात देखेगा कि उस लक्षे में हमें पहुचा है और अंतर तक वो हमारे साथ रहेगा फिर भी अबराहम को एक बात उसने मांग किया और वो मांग का पुर्तिकरण आगे हुआ क्या उसने मांगा वो उसको पूरा हुआ करके हम देखते है और फिर बले उसको वो चीस मिल गया हो आगे चल सकर यही प्रभू जो चीज उसको दिया था उससे प्रभू वापस मांग रहा है और हम क्या कि देखते कि बिना इसकी चाहिए जिस प्रभू ने मुझे दिया है उसी को मैं वापस लटाऊंगा बोला विडा इसकी चाहे विडा के अपरा बले वो पूर्ण भरोसे अब उसने दिया जैसा आपने पड़ा कि तुम अपना मादा बिता बाई बहन बंदु मित्र सब को छोड़ कर त्याकर जब तुम पूर्ण रिती से प्रभू को पहला सान देकर आएगा तो वो प्रभू वो काबिल है और वो बल्वन है वो हमारा सारा रिष्टे को वो संबालता है और हमारा सा सारा रिष्टा को वो आशिश में करता है अब रहाम ने इस रिती से जब वो बली करने के लिए बिडा इसकी चाहिए अपना बेटे को अरपट किया तो उसका परिणाम क्या हुआ उसका बेटा ही बचा किवल उतना ही नहीं बलकि उसको विश्वासियों का पिता कहलाने का जो जो शिर्शक है उसको वो समा आगे ता उसको मिला तो बले ही इस दुनिया में विश्वासी बोल रहे हैं लेकिन उसने पूरा दुनिया को अगर कमा लिया और यहां तक कि कुछ भी नहीं है अगर ऐसा परिसिती हुआ इसा परिसितियों में एक बात हमें गानना है नहीं तो मुडवन नेड़िया लूम तु बले ही पूरा दुनिया जीत ले ले अगर देने के लिए और अब उधार देने के लिए वह आया है तो इसके लिए दुनिया के बातों में कोई भी चीज या सब चीज भी अगर हमारे पास है तो या तक कि कोई भी कोई भी शारीनी चीज का घटी नहीं है ऐसा अवस्या में बले हम जी रहे हो लेकिन आगे मरने के बास तेरा प्रांट नरग में गया तो वो कमाएगा क्या फाइदा तो उसको क्या लाप होगा पूरा दुनिया को बले हमने कमजा कर दिया होगा दुनिया के लोग किसी भी रिती से हमको बले देख रहा हो वो वेक्ति ने बागी दुनिया के सभी लोगों से दुनिया से भी सबसे बड़ा वेक्ति मैं हो करके ऐसा बनोबावना भी अगर रख दिया तो अपना प्राण का हानी उठाया तो जिसके वजे से तेरा आत्मा नुक्सान नरग में जाएगा ऐसा होगा तो उसका क्या पाइदा एक वेक्ति के बारे में हम सुसमाचार में पड़ते हैं उसने अपना घर को बहुत तोड़ कर अच्छे से सजाया और पूरा धन और बंडार को उसने जमा करके रखा और फिर वो उसने अपने मन में बोलने लगा कि मुझे अभी कोई चीज की गड़ी नहीं है तुरत वहाँ पर एक सवाल वहाँ पर आ रहा है वो सोचने लगा मैं अभी जीऊँगा खाओंगा आनद करूंगा उल्लास करूंगा तो वहाँ पर फिर से एक सवाल आता है कि अगर मैंने अभी तेरा प्राण का मांग किया तो अभी इस यह जब जो कमाया है उसका क्या फाइदा अपने प्राण के बदले तु क्या दे सकता है पुरण नियम में एक राजा को हम दिखते है पुरा मनुरेंजन करके अपना पूरा रखेलों को बुला कर और दुसरे देशों के राजा और अधिकारों को बुला कर उसके साथ एक दम जर्शन मना रहा है खुशी मना रहा है वहाँ पर भी एक सवाल उसके वह आया उसका जो महल में महल में एक हाथ आकर उस वहाथ ने कुछ लिखा मैंने तकेल करके वहाँ पर लिखकर एक सवाल उसको पूछा गया मैंने तुझे तोला हूँ और दोलते समय में तुझे में कमी पाया अभी तू बच नहीं सकता आज तेरा प्राण को में तेरे से लुगा इसके लिए प्रभू आपर पूछ रहा है कि तू पूरा दुनिया को अगर कमा लिया हो तू अगर अपना प्राण के हानी उठाया तो उसके बदले तू क्या दे सकता है उसका क्या लाब होगा तुझे इसने ये मेरे प्रिये लोगो हमने जिस प्रभू को अपने स्विकारा है वो सब चीज के लिए हमारी लिए पूर्णता है अगर उसके पीछे होना थो सबसे पहला हम देखते है कि हमें अपने आपको न कारना है अपने आपको शूनिय करना है और उसका खूरुष उटाकर उनके पीछे जाना है और हमें समझ रहा है कि यह प्रहान प्रहांट जो हमेरा देखबाल करते हैं और हमें समालता है आत्मी ग्रीति से सब बातों में तरुप करते हैं उस प्रहान को अनुकरण करते हुए तो समचार के लिए जब इस दुनिया में हम जाते समय उस प्रहान के लिए हमें साथ को दुख उठाना पड़ेगा शरीर में वैदना उठाना पड़ेगा यहां तक की मरना भी पड़ेगा परंदु जो प्रभो ने हमें बुलाया है वो विश्वास योगिया है वो हमें कभी छोड़ेगा नहीं अंत समय तक वो हमें चलाएगा जैसे हम जाएंगे हमको एक आशा प्रभो ने दिया है और वो आशा है कि हम तुरंद अब इस दुनिया को छोड़कर हम जाएंगे तुरंदी उसी शंड से सर्वदा के लिए हम उसी प्रभो के साथ रहेंगे जिसका पीचे हमने आज किया दुनिया और मनिश्य को दे करके हमको प्रतिग्णा दिया तो भी Exact रहें तो ईसे जो द्या में नए मिलेगा नहीं कोई लोग हमको दे सकता है फोटा चीजने प्रभो नम पर देंकर रखा है Framaluk प्रश्ट हो चुका है हम पड़ते हैं और हम यह बात भी समझना है कि यह सक्सार तो अल्रेडी ब्रश्ट हो चुका है पर न्तु यह दुनिया में जीने वाले लोग और उसके पीडी-पीडी के लोग आगे चलेगा पीडी और भी ब्रश्टता हो रहा है और भी किरते जा रहा है इसके लिए प्रियो खास रिती से एक नया जनम पाया और विश्वासी अपने पीडी के लिए अगर प्रभू उसको जीने के लिए मौका दे रहा है तो उसको सचमुच प्रभू की उपस्तिति में समर्पन करना है आपने आपको समर्पन करके जिस प्रभू का प्रभू को हमने समिकारा अगला पीडी उस प्रभू को प्रभू है करके समिकारने के लिए तयार नहीं है क्योंकि हमने हमने प्रभू को प्रभू को प्रभू के आदीर करके देने के वजय से हम यह पोल पा रहे कि हमारा प्रभू है और हम आपी के मिचे हम समर्पन कररे करके और ऐसा हम लोग करते हैं समय में उस प्रभू के विशे में सिव अच्छा बातें बोलने के लिए और हम खुश है तुरुपत है कि बलके प्रभू के बारे में अच्छा बोलने के लिए हमारा मन हो रहा है इस दुनिया में इस रीटी से और को ही मनिश्य ऐसा निये कि उनके पीछे होकर और वो योगे हैं बोलकर इस रीटी से पीछे होले क्योंकि इस दुनिया में एक ही व्यक्ति है जो योग है और काविल है जिसका अनुकरण हमें करना है जिसका पीछे होना है जिस तरह प्रभू ने मच्वारों से कहा ये सब छोड़ो और मेरे पीछे आओ मैं तुमको मनिश्व पकड़ने वाला बनाऊंगा हमारा प्रभू ने जिस प्रभू ने अमको बुलाया है और जिसके पीछे जा रहे है उस प्रभू ने हमको यहीं जिम्मेदारी दिया है सूस मचार के निबेत हमको कश्ण सेना पड़ेगा आप लोगों ने शाहिद नौर्थ इंडिया में जो जो गटना है और असु समचार के नाम पे विश्वासियों क्यों पूर आने वाला सतावट को आपने शाहिद सुना होगा पजब में बिहार में यूवी में यहां तकी में जो जहाँ पर रहरा है और डेली बॉर्डर में वो सब जगह पर सुसमचार के नाम पे बहुत कस्टम को सेना पड़ रहा है करता है और उसको उसको अगर हम लो पकड़े रहे थामे रहे अपने आपको नकारकर कर क्रूश को थामे रहा तो क्यूंकि हमने एक किया वो इतना काबिल है कि वह में ब्रतिफल भी देगा कभी नहीं सोचना कि इतना मैंने सब कुछ किया और यह प्रभू आशिश नहीं करेगा प्रियों एक बात देखना अपने जीवन को द्यान से देखना अभी तक हमारे पास जो भी कुछ है वो प्रभू का अनुगरा के वज़े से इसलिए आओ जितना समय बचा हुआ है पूरा समय पूरा समर्बन करते हुए उनका कुरूश उटा कर हम चले क्योंकि उसका पीचे होने के लिए वो योग है प्रियो जारा सोचो जैसा अभी हमने देखा कि एक विक्तिन एक मनिश्य ने पूरा दुनिया को उगर उसने कामा लिया हो पूरा संसार का सभी वस्तूओं को उसने अपना बना लिया लेकिन वो अपना प्राहन का हानी उटा रह है उसके बदले वो क्या दे सकते है कुछ भ और जो प्रभु को हमने जाना है ओर समझा है ओविश्वाश्योगी प्रभु है यह जाना हुआ प्रभु को तामेर हैं कुए वो कभी हमें नहीं रखेगा अर्फंव योगितां के साथ चलाएगा शायद है आपने नहीं में प्रभू को पाया एक गलख वहम है आ सकता है अइसा कभी नहीं है प्रीयो आगा प्रभू देगा नहीं तो हम ठीक नहीं सकते इसलिए आओ उस प्रभू का मजबूत बल्व के हाथों में अपने आपको संभरपन करे अगर सही रीती से पाकर प्रभु का इच्छा को पूरा करना है तो आओ दुनिया को त्याक कर और अपने हम को ठुकषा कर प्रभु के पीचे रहे और और भी पूर्ण रीती आदिक रीती से प्रभु को पाए क्योंकि वो सब बातों के लिए काफी है क्योंकि सब बातों को अबे देकर आशिशित करके त्रिप करने के लिए प्रभु काफी है हमने कुछ भी जो भी चीज का संसार में हानी उटाना पड़ा तो भी जितना आमने कोया है उसका दस गुनाज से भी जादा वह हमको भर उसका भरपाई कर सकता है वह उत्रह काबिल है उसका एक ही उदारान है यूब का जीवन को जड़ा देखना है उसने जो भी कुछ खोया उसको वापस मिला इस वचन के दोवारा प्रभू हम सबको साहता करें हमने जिस प्रभू का अनुकरण करने के लिए इच्छा रखा पीछे हो रहा है वो प्रभू विश्वास हो गया है और वो उसके पीछे होने के लिए वो विक्ति ही होगी है सभी प्रकार का क्वालिफिकेशन को देखकर जो जो सचमुच काबिलता जिसमें है अनुकरण कर सकता है वो एक ही विक्ति है वो मनिश्य प्रभू एश्य मजी इस वचन के द्वारा प्रभू हम सबको आशिशित करें प्रभू का अगर इच्छा हो तो अगला हफ्ता 18 तारीको बैभी के लिए जा रहा हूँ आप सभी लोग का प्रात्ना का व्यापिक्षा करता हूँ और प्रभू का इच्छा हो तो अगला मेना 26 तारीको लोट आने का भी प्लाणिंग चल रहा है प्रभू का पहिमा हो आपने दिया हुआ अग्ता समय प्रभू को पुसिति में रहे कर मैं आपने आपको समर्पढ़ करता हूँ और आप लोगों ने जो दिया हुआ समय आज जो समय दिया उसके लिए मैं दिलेवाद करता हूँ आप सभी लोगों को प्रभू आशिष करें और सायता करें ये बात बोलकर में आपने चब्रभद खत्व करता हूँ प्रेस्तलवाट सवर्ग में एक सवाल आया योग्य को ने प्रेस्तलवाट योग्य को ने हो जाना जुनी नी बात है योग्य विक्ति के पीछे हो लेना ये सबसे बड़ी बात है हुँइ बमोने मेरे घर्स एने के लीड़ी दिसस वर्षा भूसे इए बात हुए है कि विक्ति Carson भूस में इंद जालनेवाब मंतर को डिगा तरफान बॉल्ट णेखिश को मैंद्ल से भी बढ़ाए कि उससे बड़ा कोई है कि कोई कि सबसे बड़ा तो पर योग इसलिए पर ने अपको बुलाएं और एक आधर सिदे कर गया है हम प्रभ इसलिए और उड़ा सक्ता अपर्या को इनका प्रा सुलिए इसलि उड़ा मिस्टी सब्सक्राइब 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 जो प्रभ का वजन में बेना नहीं रहता वो को ने वो चेरा नहीं वो जूटा है वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब अच्राइब प्रभु का पजण से बात किया उसके लिए प्रोको बहुत है आखरी समय है कि बहुत सावदारी से चलने के टाइम है तो जिरूर इस समय करने के लिए और प्रभू में मेरा रेक के प्रभू के हाद उपन की बाट वाने के लिए प्रभू सब्सक्राइब करें प्रभू को महीं मावी लेगे